CBSE Worldz में आपका स्वागत है। तो आज हम thirty first of August and first of September की क्विज सॉल्व करने वाले हैं। पहला क्वेश्चन है, which one of the following describes a system of agriculture where a single crop is grown on a large area. जब एक ही जैसा क्रॉप यानी सिंगल क्रॉप बहुत बड़े एरिया पे ग्रो किया जाता है तो उसे हम प्लांटेशन एग्रीकल्चर कहते हैं। जैसे आपका टी प्लांटेशन हो गया, कॉफी प्लांटेशन हो गया। Farming in which hoe dao and digging stick are use, तो ये बहुत पुराने टूल हैं। ये कहाँ यूज होते हैं? प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग के अंदर। Which one of the following is leguminous crop? Leguminous crop क्या होते हैं? जो सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ाते हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन करके, तो उसमें आपका पल्सेस आएगा। Which one of the following is rabi crop? तो ये ग्राम होगा, ज्यादातर लोगों ने राइस लगाया, राइस गलत है, राइस तो खरीफ क्रॉप है, ग्राम एक रबी क्रॉप है। Which one of the following is announced by the government in support of crop? तो गवर्नमेंट क्या चीज अनाउंस करती है क्रॉप को सपोर्ट करने के लिए? मिनिमम सपोर्ट प्राइस, यानी कम से कम एक क्रॉप का रेट डिसाइड कर देगी कि अगर कोई भी किसान से कहेगी अगर कोई भी नहीं लेता तो कम से कम इतने में तो हम ले लेंगे। Which one of the following is organise sector activity? Organise sector में क्या होता है? बहुत सारी फैसिलिटीज मिलती हैं, आपको प्रॉपर टाइमिंग दी जाएगी, हाँ आपको इतने घंटे काम कराया जाएगा, इतनी सैलरी मिलेगी, पेड हॉलीडेज होंगे, ये सारी चीज़ें ऑर्गेनाइज में मिलती हैं। तो फार्मर जो अपनी खेत में काम कर रहा है उसको तो कोई है नहीं, जब मन करेगा तब काम करेगा, तो ये होगा नहीं। Doctor in hospital treating a patient, तो ये ऑप्शन सही होगा, क्योंकि डॉक्टर क्या है, अपना हॉस्पिटल में उसको जॉब मिली होती है तो उसका एक टाइमिंग होता है कि हाँ इतने बजे आएगा, इतने बजे उसको जाना है, उसको बाकायदा पेड लीव मिलती है, बहुत सारी फैसिलिटीज मिलती है। डेली वेजेस वर्कर हो गया, इसका भी कोई कुछ नहीं है, रोजाना कमाने वाला, जिस दिन काम मिला तो ठीक, नहीं मिला तो नहीं मिला। हैंडलूम वीवर है, ये भी खुद से अपना काम करने वाले हैं, तो ये भी नहीं होगा, ठीक है। तो सिर्फ डॉक्टर वाला ऑप्शन सही होगा। अंडर एम्प्लॉयमेंट कब होता है? जब लोग कम काम करें, जितना वो कर सकते हैं उससे कम अगर काम कर रहे हैं तो हम कहेंगे अंडर एम्प्लॉयमेंट है। A sector in which ownership of asset and delivery of service in the hands of the private individual और कंपनीज, तो वो सेक्टर जहां पर सर्विस देने का काम और सारा कंट्रोल करने का काम किसी प्राइवेट इंडिविजुअल यानी एक आदमी के पास या पूरी एक कंपनी के पास होता है, वो आपका प्राइवेट सेक्टर आएगा, ठीक है। व्हाट इज पब्लिक सेक्टर? तो यहाँ देख सकते हैं in the public sector the government owns most of the asset and provide all the service. तो वहां पर जितने भी सामान होते हैं उस सेक्टर के अंदर, उस इंडस्ट्री के अंदर, उसकी मालिक गवर्नमेंट होती है, वही कंट्रोल करती है, वही सर्विस प्रोवाइड करती है, तो वो आपका पब्लिक सेक्टर के अंदर आएगा। Rights and benefits of the working in an organise sector. Organise sector के अंदर बहुत सारे बेनिफिट है, आपको पेड लीव मिलेगा, प्रॉपर टाइमिंग दी जाएगी कि हाँ आपसे आठ घंटा या दस घंटा काम कराया जाएगा, प्रोविडेंट फंड दिया जाएगा, हेल्थ इंश्योरेंस आपको दिया जाएगा, अच्छी सैलरी आपको मिलेगी, जॉब सिक्योरिटी आपकी रहेगी, तो ये सारी फैसिलिटीज हैं। Okay, thank you.